हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z2 Max Android mobile phone में आप जो है कैसे अपने hotspot का नाम चेंज कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको जो है नेटवर्क एंड इंटरनेट का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अगले पेज में हॉटस्पॉट एंड थेटरिंग का ये ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अगले पेज में वाईफाई hotspot का ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको hotspot के इस पेज में hotspot name आपको ये लिखा हुआ दिखाई देगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपका hotspot name का ये छोटा सा पेज ओपन होगा। इसमें आपका पहले से कोई भी नाम लिखा हुआ है या फिर आपका कोई मोबाइल का मॉडल नंबर लिखा हुआ यहाँ पे दिखाई देता है तो आपको इसे कट कर देना है। ठीक है, कट कर देंगे तो यहाँ पर अब आप जो है अपने मन के मुताबिक कोई भी नाम आप यहाँ पर जो है लिख सकते हैं। ठीक है, तो कोई भी नाम आप यहाँ पे लिख लीजिए और इसे ओके ज़रूर करिए। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं हमारा hotspot का नेम यहाँ पर जो है चेंज हो चुका है। ठीक है, ये आप अपने Lava Z2 Max Android mobile phone में आप इस hotspot name को आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं ईजिली। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको जो है सबसे पहले तो सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है। सर्च सेटिंग पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है hotspot name. तो हम यहाँ पर जो है hotspot name जब आप यहाँ पे टाइप कर देंगे तो नीचे भी एक जो है hotspot name का ऑप्शन शो हो जाएगा। ठीक है, जब ये ऑप्शन शो होगा तो आपको इसे जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसे सेलेक्ट कर लेना है तो इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको शॉर्टकट तरीके से इस सेटिंग में लेकर आ जाता है। जैसे ये मेरा मोबाइल फ़ोन मुझे इस सेटिंग में शॉर्टकट तरीके से लेकर आ गया है और इस सेटिंग को जो है ये हाईलाइट कर रहा है। तो इस तरीके से आप जो है इस सेटिंग को जो है शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं अपने Lava Z2 Max Android mobile phone में।